पहले कॉलर हमारे साथ हैं सोनिका जी पटियाला से स्वागत है आपका जी प्रेशन बोल रखे है जी यह शादी शुदा है ना जी शादी शाल की उमर है जी शादी शुदा दो बत्ते हैं जी ठीक ठीक है अच्छा फिकर नहीं करें और एक आसान नस्का है और यह होता है अलोविरा का सिर्का सिर्का अलोविरा का सिर्का जरा मुश्किल से मिलता है दो चम्मच रोजाना रात को पानी में मिलाकर एक गिलास पानी मिलाकर प्ला दिया करिए आपकी बैच्ची का ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है राजवती तुगलकाबाद से हमारे साथ स्वागत है आपका जी आदर हेलो जी जी बताइए मैंने मेरे दो सूजने पैरों में कम से कम 16-16 साल होगी सूजने पेट भी सापने हुए और गैस बहुत ज़्यादा बने पेट में बहुत गर्मी बनी और एलर्ट तो मैंना आपके इहां फॉन करा तो इन्होंने मुझे उदिया और सिर्फा जी लिया आपने आपने मैंना आपके हैं फंकरा लगी सिर्का मिला आपको इस्तमाल करने लगी सिर्का आज ही आया और तो मैं आपस बिमारी बता रही एक तो मिर सूजन है ठीक प्रेट साप नहीं हो ए गैस बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अब ऐलर्जी हो भी बहुत कितने हैं या आपकी हैं एक फिर्यों पर बामन सरेपन तो होरी जोड़ी जोग्ट्र ब्रक्तव जो देखें यह सिर्का तीन चम्मच रात को पानी में डाली है एक ग्लास पानी में ऐसे एसे ही मत पिये ना काफी तेज होता है एक गिलास दो-धाइस हो ग्राम पानी में मिल जाएगा और आपकी ये दोनों तीनों परिशानियां ठीक होना मुम्किन है। जाएगा परिशानियां ठीक होना मुम्किन है। इतना तजाब बनता है तो महरा जी कुछ किर्पा करिए। आप उनकी अपनी महवववा की उमर बता दिये खाली मुझे। तीस साल है जी। ठीक है। और देखिए मैं भी आपको अच्छा नुस्का बताता हूं और आप खुद बनाईएं अगर वाकिए आप उनके चाहते हैं तो अपने हाथ से घर में बनाना। और वो यह है के आपको लेनी है दो सो ग्राम अलसी, दो सो ग्राम आमला, दो सो ग्राम साफ और दो सो ग्राम धनिया। दो सो ग्राम अलसी, दो सो ग्राम आमला, दो सो ग्राम साफ और दो सो ग्राम धनिया। और इसमें डेड़ सो ग्राम मिलाईए, कलोंजी का नमक आता है, नमक कलोंजी कहते हैं, या एस्टेक कलोंजी कहते हैं, ये रसायन होता है कलोंजी का, इसमें डेड़ सो ग्राम मिलाकर, और इसको घर पर पाउडर बनाएं, कोई भी चीज पीसी पीसाई लाएंगे तो असरद बख़idar और झीक चनवाँ को सब्सक्राइब której चाय का चमच क्छ्वाइब 2 मTION का उढ़ खाल मेरी तरफ तो उनको फायदा होना होना मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है नीलम हरियाना से हमारे साथ स्वागत है नीलम जी आपका जी नमस्कार जी नमस्कार जी नीलम जी आदाब बताईए क्या सवाल है प्रेणा मुझे आदाब मैरे मम्मी बरेम पूछना है मेरे मम्मी की बहुत ज्यादा परेशानी है चुछ से प्रेशाना Bantry攻da में कूछ बटादीए मम्मी की सब्सक्राइब बहुत ज़्यादा प्रेशान है इतना कफ बनता है सारा दिनों इसकान ही चाती करना कुछ भी नहीं खास सकती है ते ठीजिए अच्छा देखिए सौट और अलसी आप लीजे और अलसी को थोड़ा भून लीजे जिसे तीन सो गिराम अलसी तो दो सो गिराम सौट लेनी है और अलसी को थोड़ा भून के पौडर बनाना है और फिर ये एक चमच रोजाना इनको दिया करें और अगर शुगर वगरा नहीं है तो शहद में भी डाल सकते हैं ये जतने ये वज़न है इनका इतनी शहद में डाल दीजे और एक चमच इनको दिया करें बुजरत हो तो दो बार भी दे सकते हैं गरम पानी से और पांच बार गरम पानी प्लाना है इनको ये इनके कफ का बलगम का इलाज है और जो ये सीधी नहीं चल पाती है उसके लिए गौन आता है गौन सिया काला गौन कहते हैं इसे मुश्किल से मिलता है और असली ही लेना रो मैटेरियल लेना पिसा पिसा है नहीं कोई भी कितना भी कहे और ये आदा ग्राम सुबा आदा ग्राम शाम इनको खाने के बाद बगेर चर्बी के दूस से रईस हैं तो जूस से और गरीब हैं तो पानी से दो बार आदा आदा ग्राम ही देना इससे जादा खुराक नहीं दे सकते आप देखेंगे कि इस उमर में भी ये सीधी हो गई और इनके हाथ पैरों में एक दम तवाना ही आगई ताकत भर गई और ये सो दो सो ग्राम खरीद के आप इने आदा आदा ग्राम खिलाई है और बहुत अच्छा लगा कि आपने इतनी बुज़र्ग मा के लिए ख्याल किया सब बच्चे ऐसे नहीं होते और आप अपनी मा का ऐसी ख्याल लखा करिए भगवान आपकी बहुत मदद करेगा जिन्दगी में हर जगा पर आपकी मदद करेगा नेक्स्ट कॉलर है दिवान चुन्द जी पत्याला से हमारे साथ स्वागत है आपका नमस्कार जी जी नमस्कार जी है अधाव हमने जी अपनी लड़की के बारे में पूछना था जी नाम उसका सोनिका है जी उसकी उमर 35 साल है उसके दो बच्चे है जी उसकी यूट्रेस के अंदर जो मतलब के आठ है आठ है में की रिसॉली है जी और उसको ब्लेडिंग बहुत जादा होती है हाँ देखिए एक सिर्का आता है अभी शाद आपकी घर से फोन आया था या यह दूसरा कॉल है यह सिर्का आता है अलो विरा का सिर्का अलो विरा का जूस तो सब पीते हैं लेकि सिर्का उससे सो गुना फाइदे मन होता है तो तीन चमच रात को पानी में एक गिलास पानी मिलाकर रोजाना बच्ची को पिलाया करें और उपर वाले से आप प्रात्मा भी करें बच्ची का ठीक होना मुम्किन है चले इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है दिल्ली से हमारे साथ अरुन जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार जी आदावर आदावर साथ बताई क्या सेवा करूं अरे वाइब को माजून आर्कियर दे रहे हैं हिंगी तो क्या उनकी कुछ खांसी थोड़ा सा बढ़ा नहीं लग रहा है हलका बलकाई खांसी बढ़ावा लग रहा है चो खांसी दे रहा है अच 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 दिखे अपी तो उसने काम भी शुरू नहीं किया पांच साथ दिन बाद आठ दिन बाद काम शुरू करती है और अभी ऐलोपेटिक दवा देते रहे हैं जब यह कंटॉल करने लगे यह 8-10 दिन बाए थोड़ा-थोड़ा फाइदा शुरू करती है और जब यह कंट्रॉल करने लगे तो फिर अपने डॉक्टर के मश्वरे से कम करना दवाई एकदम से छोड़ नहीं सकते हैं क्योंकि काफी ऐसी मरीज़ा हैं जिनको काफी परिशानी है तो जैसे जैसे यह कंट्रोल करें वो दवा को कम कर सकते हैं और फिर डॉक्टर के मश्वरे से उसे छोड़ भी सकते हैं लेकिन इसे कमस कम एक महीने बाद आपको कुछ फायदा नजर आएगा तो जितना परसेंट फायदा उत्ती परसेंट दवा छोड़ सकते हैं एकदम मत छोड़ी है नहीं तो तकलीफ में आ सकती हैं यह दीजे अभी दोस्ता काम भी शुरू नहीं किया पांच दिन में तो कुछ भी नहीं होता युना इन दवा आट दिन दस दिन के बाद फायदा शुरू करती है जी प्रवीन जुड़े हैं स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार मैं नालागर से बूल रही हूं मेरी उमर 55 है और मुझे ज्वाइंट स्पेन की प्रोब्लम है पांच से साल से बहुत ज्यादा अलिकाशिक द्रहिया खाती हूं मैं और मतलब हर उसमें जक्रन रहत है बहुत प्रोब्लम होती है मुझे उठते हुए जैसे नजसे मेरी कठी होड़कते हैं ऐसी प्रोब्लम है मुझे ठीक है अच्छा देखिए एक कच्छी दवा एक ऐसी भी है रहो मेटेलिस जिसे कहते हैं कि अगर उसे सादो सो ग्राम खरीद लो और उसे इस्तमाल करना श सहीं बरतना क्योंकि पांच-छे साल से जो आप तकलीफ उठा रहे हैं मुझे आपसे पांच-छे महीने चाहिए क्योंकि ये आईरवेदी की युनानी दवा बता रहा है और वो भी रौ मेटेरियल एक गौन आता है जिसे गौन सिया कहते हैं सिया मतलब काला है काला गौन कह दीजे या गौन सिया बता है ये रौ मेटेरियल ही लेना यानि कच्ची दवा लेना कोई का है पिसाबा है कोई का है टैबलेट है बिल्कुल नहीं ये आपको खुद लेना है खुद बनाना है इसका पाउडर बना लीजे और इसका पाउडर बना के देखिए ये चुटकी ह बार नाचते के बाद खाईए और दो चुटकी रात तो खाने के बाद खाईए और पानी पीजे बगएर चर्वी का दूद पीजे या आप रईस आदमी लोग हैं तो जूस भी पी सकते हैं सब को सबसे फाइदा होता है चर्वी वाला दूद मत पीना अगर इस उमर में 200 ग्राम खतम होते होते आपकी बीमारी का खात्मा मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है अम्रेश हमारे साथ पंजाब से स्वागत है आपका जी बताईए जी अदर तब मेरे को प्रॉब्लम दिए बिरना हाथ तरह में खिचाव रखता है क्या दिक्कत है आपका फैस नी कोतिस्साल चौतिस साव और बहुत छोटी उमर में इस भी उन्साथव को क्या करते हैं सा क्वैक्ट्य गामें फैक्ट्रिक कोई महनध महनध करते ज्यादा मैं मैं महनध नी करता दखी बैठ रहना होता आ रात फोट्षझा आ स्या लित कि इस अमर में जल् embrец़न हो वे आपको कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वज़ा से ये सब हो रहा है और देखिए एक दवा भी बता देता हूं क्योंकि काफी लोग ये सोचते हैं कि दवा नहीं बताते हैं और हम कैसे बनाएं हम कहां से मगाएं कैसे करें तो एक दवा आती है कैपसूल टी केर टी फोर टाइग सुबा शाम खाने के बाद एक एक कैपसूल खाएं और निश्चिंत हो जाएं देखिए वो ही मैं आपसे कहूंगा पांच आट दिन दस दिन के बाद आपको फाइदा शुरू होता है ये औरिजनल दवा होती है या पिर आप गौनसिया लें और उसको इसको इस्तमाल करें आद आद गराम तो फाइदा मुम्किन है